Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Chhattisgarh State Eligibility Test 2024 examination से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर आज के वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाली हूँ। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि लगातार स्टूडेंट्स हमसे पूछ रहे हैं। जैसे कि सबसे बड़ा क्वेश्चन यही रहता है बच्चों में कि अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए अपडेटेड Paper Pattern क्या है, क्योंकि देखिए अगर आप लोग Paper Pattern को अच्छे से समझते हो तो आप लोगों को तैयारी शुरू करना और भी ज्यादा आसान हो जाता है। साथ ही ये क्वेश्चन भी बहुत बार हमने सुना है कि नेगेटिव मार्किंग एग्जाम में होगी या नहीं, और इस पेपर का डिटेल्ड Syllabus क्या है और कैसे हम लोगों को Syllabus डाउनलोड करना है। ये सभी सवालों के साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी जो आपको मदद करेंगे आपकी तैयारी शुरू करने में एंड आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जामिनेशन को Qualify करने में। तो शुरू करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले देखिए स्टूडेंट्स, अपडेटेड Paper Pattern को आप लोगों को समझना है। सो, इस Chhattisgarh set examination में आपके पेपर को दो हिस्सों में बांटा जाता है। ओके, एक होता है Paper 1 और दूसरा होता है पेपर 2। तो दोनों ही पेपर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोनों पेपर के मार्क्स जुड़कर आपका फाइनल रिजल्ट निकाला जाता है। Paper 1 का Syllabus जो है वो सभी उन उम्मीदवारों के लिए कॉमन रहता है जो भी ये पेपर देने जाते हैं। और पेपर 2 होता है आपका सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर, ये वही सब्जेक्ट है जो आप लोगों ने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा हुआ है। ओके, Paper 1 में आपसे 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सॉरी 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड 100 मार्क्स का ये पेपर रहता है। एंड पेपर 2 जो होता है इसमें आपसे 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड टोटल 200 मार्क्स का आपका ये कंप्लीट पेपर रहता है। अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स पेपर 2 तो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड है, आपको इसमें पता है कि कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, कहाँ से हमें कौन सी चीज पढ़नी है। लेकिन बात आती है Paper 1 की। सो Paper 1 इस एग्जाम में ऐसा सेक्शन होता है जो आपको सिलेक्शन लेने में जरूर मदद कर सकता है। एंड Paper 1 के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जिसमें स्टूडेंट्स हम आपको Daily Live Lectures के साथ एग्जाम से पहले 100% Syllabus कवर करवाने की गारंटी देते हैं। साथ ही आपके कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे एंड हर एक कॉन्सेप्ट के साथ आपको हम उसी के एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यूज भी प्रैक्टिस करवाते हैं ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसमें से आज तक बाकी के स्टेट्स में और आपके स्टेट में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मॉक टेस्ट अवेलेबल है जिसमें से guaranteed as it is questions आते हैं एंड 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक भी आपके लिए हम लेकर आए हैं जिस जो कि आपकी फाइनल रिवीजन में आपको बहुत ही ज्यादा मदद कर सकता है। सो स्टूडेंट्स इसके लिए न्यू बैच हमारा 22 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। आप बस गिवन नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिए व्हाट्सएप के थ्रू और इसको ज्वाइन कर लीजिए।
एग्जाम का क्या लेवल होता है, क्या पैटर्न होता है, इसके अकॉर्डिंग हम आपको तैयारी कराते हैं। एंड फ्री वीडियोस भी आपके लिए हैं। Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर स्टूडेंट स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखना है कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाओगे, डिटेल्ड कोर्स आपके सामने है, जिस कोर्स में आपको टेस्ट मिल जाते हैं, PDF Notes मिल जाते हैं और Video Lectures मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको कुछ भी कहीं से भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स होता है एंड Live Lectures भी आप यहाँ से बहुत आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। ओके, सो Paper Pattern के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। अब बात करते हैं कि क्या Paper 1 और पेपर 2 में नेगेटिव मार्किंग होती है या फिर नहीं होती है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आप चाहे किसी भी स्टेट का सेट एग्जाम दे रहे हो या फिर यूजीसी नेट एग्जाम दे रहे हो, फिलहाल इन एग्जामिनेशंस में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अगर देखिए 150 क्वेश्चंस आप लोगों के सामने हैं, 300 मार्क्स का पेपर है, तो समय भी काफ़ी होता है, 3 घंटे का समय आप लोगों को दिया जाता है ये पेपर पूरा करने के लिए। एंड क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप लोग बहुत आसानी से यहाँ पर सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। ओके, अब फिर बात आती है डिटेल्ड Syllabus की। तो सबसे पहले हम Paper 1 की ही बात करेंगे। सो Paper 1 के लिए देखिए स्टूडेंट्स, यूजीसी नेट का Syllabus है या फिर किसी भी स्टेट का सेट का जो Syllabus है, Paper 1 और पेपर 2 के लिए Syllabus सेम रहता है। Paper 1 में ये टोटल 10 यूनिट्स होती हैं। ओके, हर एक यूनिट का डिटेल्ड Syllabus भी आपको बताऊंगी और Syllabus की PDF कहाँ से मिलेगी उसके लिए स्टूडेंट्स आप Global Online ऐप के साथ साथ ये टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो। इस टेलीग्राम ग्रुप में मैं आप लोगों के लिए PDFs, हैंड रिटन नोट्स और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो भी होती है एग्जामिनेशन से रिलेटेड वो सब शेयर करती हूँ। तो आप लोगों को अगर आपकी इस एग्जामिनेशन के Syllabus की ज़रूरत है, Syllabus की PDF चाहिए तो मैं आपको इस ग्रुप में शेयर कर दूंगी। बस आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और जो भी आपको ज़रूरत है, जो भी आपको हेल्प चाहिए वो यहाँ पर आप मैसेज कर सकते हो। सो डिटेल्ड Syllabus में देखिए सबसे पहले टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट आती है। हर एक यूनिट का इक्वल वेटेज है। यहाँ पर जो हमने 10 यूनिट्स देखी, हर एक यूनिट में से आपसे 5 एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, यानी कि 10 मार्क्स की एक यूनिट है और टोटल 100 मार्क्स का आपका ये पूरा पेपर रहता है। ठीक है, सो ये बहुत ज़रूरी है आपको समझना कि एग्जाम के लेवल में कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, किस लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं ये समझना ज़रूरी है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड का ये पूरा Syllabus है। ओके, इसमें जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब यहाँ पर इस वीडियो में तो मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट नहीं बता पाऊंगी। अगर आपको एक सेपरेट वीडियो चाहिए जिसमें मैं आप लोगों को हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊं जो कि बार बार एग्जाम में आते हैं, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं ज़रूर उस पर वीडियो लेकर आऊँगी। आगे देखिए रिसर्च एप्टीट्यूड है। अब यहाँ पर बच्चे खुश हो गए होंगे कि थोड़ा सा Syllabus है, बस 5-6 पॉइंट्स है, लेकिन स्टूडेंट्स रिसर्च एप्टीट्यूड एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है, बहुत ही ज़्यादा लेंदी इसका Syllabus होता है और इसमें हर एक टॉपिक इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम सबको एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखोगे कि ये स्टेप्स ऑफ रिसर्च है, आप क्या करोगे, पाँच छः सात जितने भी स्टेप्स हैं उनको बस पढ़ लोगे और हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। Paper 1 में यही एक चीज़ बच्चों को समझने की ज़रूरत होती है कि जो चीज़ें Syllabus में लिखी हैं एज इट इज़ सिर्फ वो एग्जाम में नहीं आती। अब देखिए यहाँ पर आपको कहीं पर हाइपोथीसिस या फिर परिकल्पना नाम का टॉपिक दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। एक्चुअली वो स्टेप्स ऑफ रिसर्च का एक इतना बड़ा अंदर का सब टॉपिक है, कितना बड़ा स्टेप है कि इसी में से एक या दो क्वेश्चन बहुत बड़े-बड़े एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आप लोगों को सैम्पलिंग यानी कि नमूनाकरण नाम का कोई टॉपिक दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। एंड ये भी इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि श्योर है यहाँ से एक क्वेश्चन तो एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। इसके साथ ही अब कॉम्प्रिहेंशन है। सो कॉम्प्रिहेंशन में मैं ये आपको बोल सकती हूँ कि आप एग्जामिनेशन से, अ, 1 मंथ पहले भी इस यूनिट को पढ़ोगे ना, सिर्फ डेली 1 पैसेज आप लोगों को पढ़कर जाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। इसी से आप लोगों की बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। एंड ये पैसेज रैंडम कुछ भी मत उठा लेना, सिर्फ पीवाई क्यूज में से पढ़ लो, सभी स्टेट्स के पीवाई क्यूज में से पढ़ लो, आपको आसानी हो जाएगी। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन यूनिट, इसका Syllabus ये देखिए, कम्युनिकेशन और मैथ, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स ये देख सकते हो। लॉजिकल रीजनिंग ये देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है। डेटा इंटरप्रिटेशन, अगर देखिए डेटा इंटरप्रिटेशन करना चाहते हो उससे पहले मैथ्स में प्रॉफिट लॉस, एवरेज वगैरह वाले कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर लेना, तो आपके लिए ये यूनिट और भी ज़्यादा आसान हो जाएगी। आईसीटी, आईसीटी एक ऐसी यूनिट है जिसमें आप लोगों को कॉन्सेप्ट पे जाने से अच्छा है कि सिर्फ पीवाई क्यूज प्रैक्टिस कीजिए सेट के या फिर यूजीसी नेट के, यहीं से आप लोगों के क्वेश्चंस बनते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है people development and environment, Hindi में इसका ये Syllabus देख लीजिए। Next we have last unit higher education system. तो ये भी देखिए Syllabus बहुत कम दिख रहा है इसमें, लेकिन स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डीप Syllabus है, बहुत डीप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एग्जाम में जो मैं कह रही हूँ, जो टॉपिक्स आते हैं लेकिन Syllabus में एज इट इज नहीं लिखे हैं, वो कहाँ से पढ़ने हैं, उसके लिए ही कंप्लीट कोर्सेज या फिर आप लोगों के लिए प्रॉपर गाइडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो अभी आप लोग सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हो लेकिन एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ सेल्फ स्टडी कीजिए, तभी आप लोग फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम को Qualify कर पाओगे। अदरवाइज स्टूडेंट्स बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे पढ़ाई तो करते हैं, पूरी डेडिकेशन के साथ पढ़ते हैं, लेकिन वो एक गलत ट्रैक पर जा रहे होते हैं, जीके पढ़ते रहते हैं, करंट अफेयर्स पढ़ते रहते हैं जो कि एग्जाम में नहीं आते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को ये समझना ज़रूरी है, इसलिए प्रॉपर गाइडेंस के लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कीजिए जो मैंने आपको अभी बताया। उसमें आपके कोई भी डाउट्स हैं आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आप लोगों की हेल्प करूंगी। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the.